अमेरिका से जो बड़ी खबर आने वाली है उसका बैंक निफ्टी और निफ्टी में किस तरीके का इम्पैक्ट होगा और ये सात दिन का जो रेंज बनाया हुआ है क्या इसका ब्रेकआउट हम लोगों को कल के दिन मिल सकता है क्या। सबसे पहले बात करते हैं बैंक निफ्टी के एनालिसिस की। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो बैंक निफ्टी के स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो पिछले सात दिनों से मार्केट ने एक रेंज बनाया हुआ है और आज के दिन भी मार्केट उसी रेंज के बीच में क्लोज हो चुका है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इकतालीस हज़ार तीन सौ के अगर जो लेवल है वो बहुत ही क्रूशियल लेवल मार्केट के लिए बन चुका है। मार्केट में मल्टीपल बार इस लेवल के ऊपर हम लोगों को क्लोजिंग देते हुए दिखाई दिया है। अभी कल के दिन क्या हो सकता है कि यूएस मार्केट में जो फेडरल रिजर्व का मीटिंग होने वाला है, ये यूएस फेडरल रिजर्व के मीटिंग का अगर नतीजा आ जाता है तो उसकी वजह से डाउ जोन्स में हम लोगों को एक बड़ा मोमेंटम दिखाई देगा, जिसका रिपल इफेक्ट दुनिया भर के बाजार में दिखाई देगा और हमारे लिए भी उसका इफेक्ट कल के मॉर्निंग सेशन में दिखाई दे सकता है, जिसकी वजह से मार्केट जो है गैप अप गैप डाउन होने की प्रोबेबिलिटी है। अगर मार्केट इस जोन को ब्रेक करता है आइदर अप साइड की तरफ या डाउन साइड की तरफ, तो एक बड़ा मोमेंटम होने की आशंका है। मार्केट अगर इस जोन को जो है वो कब के साइड में कब ब्रेक करेगा ये ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखोगे तो आज का एक कैंडल जो है वो एक बुलिश कैंडल बन चुका है। आज के एक्सपायरी में मॉर्निंग सेशन में एक अच्छा खासा मोमेंटम हो गया, फिर उसके बाद मार्केट एक रेंज बाउंड जोन में चला गया है। तो कल के दिन मार्केट जो है वो मार्केट गैप अप ओपन होता है और गैप अप ओपन हो जाने के बाद इकतालीस हज़ार पाँच सौ का जो लेवल है उसके ऊपर सस्टेन करता है, तो उस केस में हम लोग इकतालीस हज़ार पाँच सौ का जो कॉल है वो इकतालीस हज़ार पाँच सौ के कॉल को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। उस केस में हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो स्टॉप लॉस मात्र 60 से 70 पॉइंट का रहेगा और ऊपर की साइड में हमारा पहला टारगेट जो रहेगा, ये जो स्विंग हाई बन चुका है ये पहला टारगेट रहेगा और इकतालीस हज़ार आठ सौ तीस का जो लेवल है ये हमारा सेकंड टारगेट यहाँ पे निकल के आ रहा है। मार्केट कल के दिन ट्रैप कब हो सकता है? आज के दिन जो भी लोगों ने यहाँ पर बाइंग के पोजीशन बनाए रहेंगे तो यहाँ पे जो रियल बॉडी बन चुका है, ये रियल बॉडी के 50% के नीचे अगर मार्केट ओपन हो जाता है तो मार्केट यहाँ पर ट्रैप हो सकता है और डाउन साइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। तो कल के दिन हम लोग वॉच करेंगे कि मार्केट कहाँ पे ओपन होता है। मार्केट फ्लैट ओपन या थोड़ा सा गैप अप ओपन हो और फिर इस इकतालीस हज़ार पाँच सौ के लेवल को ब्रेक करता है तो भी हम लोग इमीडिएट ट्रेड का डिसीजन ले सकते हैं। अभी इंट्राडे चार्ट में 15 मिनट चार्ट के ऊपर देखते हैं कि किस तरीके का सिनेरियो हमारे लिए निकल के आ रहा है। अभी आपके सामने इंट्राडे का 15 मिनट का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो इनिशियली मार्केट ने एक अच्छा खासा अपसाइड का मोमेंटम दिखाया, फिर मार्केट ने रेंज बाउंड जोन यहाँ पर दिखाया हुआ है। तो यहाँ पे एक फ्लैग विद द पोल का पैटर्न बन चुका है, तो मार्केट इस जोन में ओपन हो जाता है और इसको अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है, मतलब इकतालीस हज़ार चार सौ चालीस के लेवल को ही, तो भी हम लोग यहाँ पे एग्रेसिवली बाइंग कर सकते हैं। लेकिन इमीडिएटली मार्केट में यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फेस होने वाला है, तो ये इकतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर सस्टेन करेगा तो उस केस में हम लोगों के लिए कंफर्मेशन ज़्यादा रहेगा।
इकतालीस हज़ार पाँच सौ के लेवल के ऊपर मार्केट सस्टेन करेगा तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल जो मार्केट को निकल के आ रहा है वो इकतालीस हज़ार छः सौ चालीस के करीब का निकल के आ रहा है। यहाँ पे बीच में अगर आप देखोगे तो मार्केट को कहीं पे भी रेजिस्टेंस नहीं है और मार्केट में आज के दिन अच्छा खासा बाइंग का पोजीशन बन चुका है और ये बाई के जो पोजीशन है, ये बाई के पोजीशन को बहुत सारे लोगों ने नेक्स्ट एक्सपायरी में कैरी किया हुआ है। ये आप ओपन इंटरेस्ट के डेटा में भी चेक करके देख सकते हो। जो लोगों को ऑप्शन चेन का ओपन इंटरेस्ट का फ्री का कोर्स करना है उसके डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर डाले हुए हैं और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। अभी कल के दिन मार्केट अगर इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो डाउन साइड की तरफ ब्रेक करने के बाद मार्केट नीचे आने की भी प्रोबेबिलिटी यहाँ पे बनती है, लेकिन यहाँ पे मैं सिर्फ आधे क्वांटिटी के साथ ही ट्रेड करना प्रेफर करूँगा। ऊपर के साइड का अगर ब्रेकआउट मिलता है तो मैं फुल क्वांटिटी के साथ यहाँ पे ट्रेड करूँगा। अभी देख लेते हैं कि निफ्टी में किस तरीके का सिनेरियो बन रहा है और कौन सा लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा ट्रेड करने के लिए। अभी आपके सामने मैंने निफ्टी का चार्ट लगाया हुआ है डेली का। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हम लोगों को एक बेरिश इनगल्फिंग पैटर्न दिखाई दे रहा था जो हमें इंडिकेट कर रहा था कि ये जो मार्केट ऊपर जा रहा है यहाँ पे अभी पॉज लग चुका है। लेकिन आज के दिन जिस तरीके से मार्केट गैप डाउन ओपनिंग के साथ एक अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल दिखाया हुआ है, तो टेक्निकल लैंग्वेज में ये जो पैटर्न यहाँ पे बन चुका है इसको हम लोग बुलिश सैश पैटर्न कहते हैं। तो ये जो बुलिश सैश पैटर्न है ये थोड़ा सा एक्सोटिक टाइप का पैटर्न है जो कैंडल स्टिक में ज़्यादातर लोगों को पता नहीं रहता। इसका इंटरप्रिटेशन ये होता है कि आने वाले समय में यहाँ पे जो हाई बन चुका है ये हाई हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा और यहाँ पे जो लो बन चुका है ये हमारे लिए सपोर्ट का काम करेगा। मीनवाइल अगर आप यहाँ पे देखोगे तो अठारह हज़ार के लेवल को ब्रेक करने के बाद भी मार्केट यहाँ पे नीचे नहीं आ रहा है, वहाँ से मार्केट बाउंस बैक करके ऊपर जा रहा है और यहाँ पे एक अच्छे खासे बाइंग के साथ मार्केट ने आज के दिन क्लोजिंग दिखाया हुआ है। तो कल के दिन बैंक निफ्टी के साथ निफ्टी में हमें किस तरीके से ट्रेड करना पड़ेगा ये समझने के लिए पंद्रह मिनट चार्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। अभी आपके सामने मैंने 15 मिनट का चार्ट लगाया हुआ है, तो 15 मिनट के चार्ट में इंपॉर्टेंट है कि कौन से लेवल को ब्रेक करने के बाद हमें बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिल सकता है। अभी आपके सामने मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया हुआ है। अगर आपको यहाँ पे ठीक से देखोगे तो आपको क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि मार्केट में एक अपसाइड का मोमेंटम यहाँ पे बन चुका था। इस अपसाइड के मोमेंटम के बाद मार्केट में एक रिट्रेसमेंट का यहाँ पे मोमेंटम दिखा दिया। रिट्रेसमेंट के मोमेंटम के बाद यहाँ पे नीचे की साइड में अठारह हज़ार और सत्रह हज़ार नौ सौ पचहत्तर के बीच में एक अच्छा खासा बाइंग मार्केट में इनिशिएट हो चुका है। तो मार्केट में और भी स्ट्रॉन्ग फ्रेश बायर्स कब आ जाएंगे? जब मार्केट इस जोन में ओपन होकर इस लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करेगा तो यहाँ पे ज़्यादा एक अच्छा खासा बाइंग आ सकता है। उस केस में हम लोग अठारह हज़ार पचास का जो कॉल है वो अठारह हज़ार पचास के कॉल को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो आइडियली इस ट्रेंड लाइन जो बन चुका है इसके नीचे का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। फर्स्ट टारगेट जो हमारा रहेगा वो अठारह हज़ार नब्बे का हमारा पहला टारगेट रहेगा। मार्केट ने इस अठारह हज़ार नब्बे के लेवल को ऑलरेडी तीन बार टेस्ट किया हुआ है, तो हाई प्रोबेबिलिटी ये रहेगी कि मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा पॉज लेके दोबारा इस लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक कर सकता है। अगर मार्केट इस लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तो सेकंड टारगेट हमारे लिए निकल के आ रहा है अठारह हज़ार एक सौ का। अगर मार्केट यहाँ पर आता है तो यहाँ पे हम लोग प्रॉफिट बुक करना प्रेफर करेंगे। मार्केट में डाउनफॉल कब आ सकता है? अगर मार्केट इसी जोन में ओपन होता है और इस जोन को ओपन होने के बाद इस लेवल के नीचे, मतलब अठारह हज़ार का जो इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लेवल है या अठारह हज़ार के इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लेवल के नीचे मार्केट सस्टेन होता है तो मार्केट में एक बड़ा फॉल हम लोगों को देखने को मिल सकता है। क्योंकि क्या हो जाएगा, जिन्हों भी लोगों ने यहाँ पे बाइंग के पोजीशन बनाए रहेंगे, मोस्ट ऑफ द लोगों का स्टॉप लॉस कहाँ पे रहेगा, आइदर इस अठारह हज़ार के क्रूशियल लेवल के नीचे का मोस्ट ऑफ द लोगों का स्टॉप लॉस रहेगा, या फिर यहाँ पे आज के दिन का जो लो बन चुका है यह मोस्ट ऑफ द लोगों का स्टॉप लॉस रहेगा। तो जैसे ही मार्केट अठारह हज़ार के नीचे आ जाएगा, मैं इमीडिएट ट्रेड करना प्रेफर नहीं करूंगा। पहले मैं अठारह हज़ार और सत्रह हज़ार नौ सौ पचहत्तर के बीच में मार्केट का प्राइस एक्शन देखूंगा। अगर मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट करता है और फिर डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग अठारह हज़ार का जो पुट है वो अठारह हज़ार के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो स्टॉप लॉस आइडियली यहाँ पे जो रजिस्ट सपोर्ट लेवल ब्रेक किया रहेगा उसके ऊपर का हम लोग स्टॉप लॉस लगा देंगे और टारगेट जो निकल के आ रहा है वो वन एस टू टू का टारगेट यहाँ पे सफिशिएंट रहेगा। मार्केट एक बड़े गैप अप के साथ खुलता है आज के इवेंट के बाद, मतलब ये अठारह हज़ार एक सौ पचहत्तर के ऊपर खुलता है या फिर डायरेक्टली सत्रह हज़ार नौ सौ पचहत्तर के नीचे खुलता है, मतलब ये दो सौ पॉइंट का जो यहाँ पे रेंज बन चुका है इसके बाहर अगर मार्केट खुलता है तो पहले प्राइस एक्शन बनने दीजिए, फिर ओपन इंटरेस्ट का डेटा देखिए। मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा जिसका लिंक वीडियो के नीचे मैंने डाला हुआ है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए, अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.